स्वागत है आप सभी का एक नई जॉब अपॉर्चुनिटी में। तो दोस्तों आज की जो हमारी वर्क है ना, ये आती है Blinkit की ओर से, जहां पर आपको part time and full time यहां पर ऑन फ्लोर वर्क करने का अपॉर्चुनिटी दिया जा रहा है। Which means कि इस काम को आपको घर से नहीं करना है, इस काम को आपको जाकर Blinkit का अगर आपके पास नियर बाय कहीं पर भी ब्रांच है तो वहाँ पर जाके आपको वर्क करना होगा। As a ware house partner का यहाँ पर आपको वर्क करना है, जहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन और लेस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, which means कि एक से दो स्किल्स यहाँ पर आपको चाहिए होंगे, तो उतना भी चीज़ अगर आपको आता है तो आज आप Blinkit के लिए वर्क कर सकते हो और काफ़ी अच्छी इनकम अर्न कर सकते हो। यहाँ पर टोटल मैं आपके साथ दो प्रोफाइल शेयर करने वाली हूँ, जहाँ पर एक अगर आप टेंथ पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, बट अगर आपकी क्वालिफिकेशन टेंथ से भी कम है तो भी यहाँ पर एक प्रोफाइल रिलीज़ की गई है Blinkit की ओर से इनके ऑफिशियल पेज पे, जहाँ से कि मैं अपडेट्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। जिसके लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखना है। ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं, डेली ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe करके ज़रूर से रख लें। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो एज I said कि आज मैं टोटल आपके साथ दो प्रोफाइल शेयर करने वाली हूँ। तो पहला जो कि प्रोफाइल है Blinkit की ओर से आता है, which means कि दोनों ही प्रोफाइल Blinkit की ओर से आते हैं, बट जो पहला प्रोफाइल नेम है वो है वेयर हाउस पार्टनर का, यहाँ पर आपको वर्क करना है। और सेकंड है कि यहाँ पर आपको डिलीवरी एग्जीक्यूटिव का यहाँ पर आपको वर्क करना है, डिलीवरी वगैरह करना होगा पार्सल्स का। आप देखते होंगे अगर आप सिटीज़ पर रहते हो तो इनके काफ़ी सारे सिटीज़ में ब्रांचेस आ चुके हैं, तो यहाँ पर Blinkit के काफ़ी ऐसे डिलीवरी पर्सन होते हैं जो चीज़ें जाके उनको डिलीवर करना होता है कस्टमर को, तो उसके लिए आप वर्क कर सकते हो। और फर्स्ट है कि वेयर हाउस पार्टनर के लिए वर्क कर सकते हो। ना when I say warehouse partner, तो Blinkit में काफ़ी सारी चीज़ें होती है, ग्रोसरी से रिलेटेड प्रोडक्ट्स होती है। तो यहाँ पर क्या करना होता है, वेयर हाउस पार्टनर में जो इनका वेयर हाउस होता है ना, वहाँ पर आपको चीज़ों को सॉर्ट करके रखनी होती है, पैक करना होता है, बिलिंग डिपार्टमेंट हैंडल करना होता है। तो इससे रिलेटेड काफ़ी सारे ऐसे अलग अलग प्रोफाइल्स आपको दिए जाते हैं। काफ़ी मैनेजर्स यहाँ पर रिक्वायर्ड होते हैं ताकि जो भी चीज़ें यहाँ पर आए उसको प्रॉपर जगह पर सेट कर सके। तो ये सारे प्रोफाइल्स की यहाँ पर रिलीज़ की गई है, जहाँ पर अगर आपके पास सिर्फ टेंथ पास क्वालिफिकेशन है और काफ़ी अच्छा आप इससे रिलेटेड काम कर सकते हो, तो आज आप एलिजिबल होने वाले हो, आप वर्क कर सकते हो। ये दोनों ही प्रोफाइल के लिए मेल फीमेल दोनों ही एलिजिबल है। आप किसी भी इंडियन स्टेट या सिटी से रहते हैं आप यहाँ पर वर्क कर सकते हैं। बट अगर आपकी नियर बाय लोकेशन में Blinkit का ऑफिस होगा या Blinkit का ब्रांच होगा, Blinkit का वेयर हाउस होगा, तो ये आपके लिए और भी ईजी हो जाने वाला है। इसके अलावा बात करें कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत है या तो यहाँ पर बिल्कुल भी कोई एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। एक फ्रेशर हो तो भी आप यहाँ पर वर्क करना स्टार्ट कर सकते हो। तो चलिए इस प्रोफाइल को थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं। यहाँ पर आप देखिए ये Blinkit का ऑफिशियल पेज है, वेबसाइट है, जहां पर इनका जो कि ये अपडेट किया गया है इस प्रोफाइल का। तो यहाँ पर आप देखो वेयर हाउस पार्टनर का वर्क है, pick pack sort orders placed by our customers. तो जो इनके कस्टमर्स ऑर्डर प्लेस करते हैं वो आपको देखना होगा। तो एक डिपार्टमेंट इनका ये होता है जो कस्टमर्स के ऑर्डर्स को लेता है। सेकंड डिपार्टमेंट क्या करता है, उसको पिक करता है, वो सब चीज़ों को निकाल कर रखता है। थर्ड ग्रुप क्या करता है कि उसको पैक करता है। और फोर्थ ग्रुप क्या करता है, सॉर्ट करता है कि क्या क्या चीज़ें कहाँ कहाँ जानी चाहिए, ठीक है। तो डिलीवरी कौन कहाँ पर करने वाला है, ये सब चीज़ों को मैनेजर मैनेज करने के लिए। तो इनमें से किसी भी डिपार्टमेंट में आप वर्क करना चाहो तो आप कर सकते हो।
यहाँ पर आप देखेंगे, इसको स्क्रॉल डाउन करिए तो join India's most loved grocery shopping platform है जो कि Blinkit. यहाँ पर आप कितने पैसे अर्न कर सकते हो तो up to twenty five thousand per month जो कि आप अर्न कर सकते हो। नाइन आवर्स जो कि आपका शिफ्ट रहता है। ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर आपको मिलती है, मेडिकल इंश्योरेंस दिया जाता है। मेडिकल इंश्योरेंस किस किस को दिया जाता है, जैसे कि इनके डिलीवरी पार्टनर्स है तो कभी कभी घाई घाई में काफ़ी बार एक्सीडेंट्स वगैरह भी हो जाते हैं, तो उस केस में यहाँ पर आपको मेडिकल इंश्योरेंस एंड ये सारी चीज़ें भी प्रोवाइड की जाती है कंपनी की ओर से, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आप एक हाउस वाइफ हो, अगर आप एक लेडीज़ हो, आपकी क्वालिफिकेशन कम है तो भी आप यहाँ पर वर्क कर सकते हो। ऐसे काफ़ी सारे लोग जो कि ऑलरेडी यहाँ पर वर्क कर सकते हो और उन्होंने अपनी स्टोरीज भी यहाँ पर अपलोड की है। यहाँ पर आपको फ्रिक्वेंटली आज क्वेश्चंस मैं आपको बताती हूँ वन बाय वन, जो कि आपके काफ़ी लोगों के डाउट्स होते हैं Blinkit के लिए, तो वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो मेनली यहाँ पर इतनी ही एलिजिबिलिटी है। सबसे पहले आपकी एज जो कि एटीन प्लस होनी चाहिए, तभी आप यहाँ पर Blinkit के लिए वर्क कर सकते हो। सेकंड की मिनिमम क्वालिफिकेशन आपका टेंथ पास होना चाहिए विद सर्टिफिकेट, ठीक है। तो काफ़ी लोग कहते हैं कि हमारा टेंथ पास हो गया, but when we talk about certificate and details तो उनके पास नहीं होता है, इसलिए आपके पास टेंथ पास का सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। Basic English reading and writing skills अगर आपके पास है तो आप यहाँ पर वर्क कर सकते हो। बेसिक बेसिक which means कि अगर कोई सामान, कोई चीज़ आपको बताई जाए कि एक लिस्ट दिया जाए, ये ये सामान निकाल के रखिए या इस, इस चीज़ को पैक करो, तो उतना अगर आप समझ सकते हो तो आप यहाँ पर वर्क कर लीजिए। उसके बाद copy copy of Aadhaar card and PAN card यहाँ पर आपको चाहिए होगा, ताकि वो वेरिफिकेशन हो अगर आपकी एज एटीन प्लस है या नहीं, ये सब कुछ चीज़ें वेरीफाई करने के लिए। और आपका वैलिड बैंक अकाउंट होना चाहिए, आपके नाम से ही आपका बैंक अकाउंट होगा तभी आप यहाँ पर वर्क कर सकते हो, क्योंकि सैलरी आपकी डायरेक्टली बैंक ट्रांसफर में दी जाने वाली है। इसके बाद आप देखेंगे तो way what are the benefits of working at Blinkit, क्या क्या आपको बेनिफिट्स मिल जाता है। सबसे पहले देखिए आपकी सैलरी आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर मंथ आपको दी जाती है। उसके बाद चाहे अगर आप एक फ्रेशर हो तो भी you also get the one nutrition meal यहाँ पर आपको दिया जाता है, मील पर शिफ्ट आपको दिया जाता है, मेडिकल इंश्योरेंस कवरेज यहाँ पर आपको दिया जाता है, प्लस यहाँ पर प्रोविडेंट फंड्स आपको दिया जाता है, एडिशनल सैलरी के अलावा भी यहाँ पर आपको फंड्स दिया जाता है। We also offer fourteen days paid leaves for Covid, अगर कोविड इन केस ऐसा कुछ होता है तो फोर्टीन डेज का ये पेड लीव आपको देते हैं। नाउ यहाँ पर आप देखेंगे what is the duration of the work shift, तो यहाँ पर आपको नाइन आवर्स जो कि वर्क करना है, बट अगर आप डे में वर्क करना चाहते हो, नाइट में वर्क करना चाहते हो, वो भी आप यहाँ पर कर सकते हो। प्लस यहाँ पर अगर आप पार्ट टाइम भी वर्क करना चाहते हो तो भी कर सकते हो, बट यहाँ पर आपकी अगर आप पार्ट टाइम वर्क करते हो तो आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सैलरी नहीं दी जाएगी, पर यहाँ पर आपकी सैलरी कम की जाएगी। आपका जो बाकी के बेनिफिट्स है जैसे कि इंश्योरेंस, यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा फंड्स दिए जा रहे हैं, वो भी आपको दिए जाएंगे इन पार्ट टाइम। उसके बाद आप देखेंगे is there any special bonus for the working in the night shift, night time. तो अगर आप नाइट शिफ्ट में वर्क करते हैं या नाइट एक्स्ट्रा, कई लोग कहते हैं कि हमको एक्स्ट्रा वर्क करना है, तो अगर आप यहाँ पर एक्स्ट्रा वर्क करते हो तो यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा मनी पे किया जाता है जो आपके सैलरी में एड ऑन करके आपको दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे आर there any incentives, तो येस यहाँ पर आपको इंसेंटिव दिया जाता है according to your performance, performance and attendance और एक्टिविटीज को देखते हुए यहाँ पर आपको ट्वेंटी फाइव के साथ प्लस यहाँ पर एक्स्ट्रा कुछ इंसेंटिव्स दिया जाता है। यस, यहाँ पर आपको जॉब ट्रेनिंग भी दिया जाता है, जो भी यहाँ पर सिलेक्ट होता है यहाँ पर सारे राउंड्स को क्लियर करता है, उसके बाद यहाँ पर आपका जो कि एक छोटा सा ट्रेनिंग होता है जिसमें आपको काम आपको समझा दिया जाता है, उसके बाद आप वर्क करना स्टार्ट कर सकते हो। Do we receive any documentation at the time of joining? तो जब आप ज्वाइन करेंगे तब yes you you will receive a appointment letter at the time of your joining, जब भी अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं। What is the payment mode? तो यहाँ पर पेमेंट डायरेक्टली ट्रांसफर, यहाँ पर डायरेक्टली आपका पेमेंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा। मंथली बेसिस में जो कि यहाँ पर आपको सैलरी दी जाती है। यहाँ पर अभी आपको Apply कैसे करना है, Apply करने के लिए देखिए ये जो कि फॉर्म है आपको ये फिलअप करना है, जिसमें आपको आपका फुल नेम एंटर करना होगा, फ़ोन नंबर, सिटी आप कहाँ पर रहते हैं यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए काफ़ी सारे सिटीज़ अवेलेबल है, अगर इनमें से अगर आपकी सिटी ना हो तो यहाँ पर आप अदर पे सिलेक्ट कर सकते हैं। स्टेट, हाईएस्ट एजुकेशन आपको सिलेक्ट करना है, ग्रेजुएशन रजिस्टर कर रही है, I am not a robot पे, I am not a robot पे आपको क्लिक करना है। अब जितना ही अच्छा आप अपना क्वालिफिकेशन यहाँ पर सिलेक्ट करोगे ना, उतनी ही अच्छी पोस्ट पे यहाँ पर, मतलब अगर आपका ग्रेजुएशन हुआ है तो यहाँ पर आपको मैनेजिंग का पोस्ट दिया जाएगा, आप मैनेज करिए सारे चीज़ों को, स्टाफ को मैनेज करिए। या फिर अगर आपका क्वालिफिकेशन 12th पास होगा तो यहाँ पर हो सकता है बिलिंग डिपार्टमेंट में वर्क करें। तो depends on your skills, depend on your qualification, आपकी जो कि है यहाँ पर किस ब्रांच, किस डिपार्टमेंट में आप वर्क करेंगे ये सिलेक्ट किया जाएगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया सेकंड प्रोफाइल जो कि आपकी है वो डिलीवरी पार्टनर की, उसमें भी यही सेम स्टेप्स है जिसको कि आपको फॉलो करना है और Apply करना है। अब यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, वंस आप यहाँ पर सिलेक्ट हो जाते हैं ना तो आपने अभी मैंने जो आपको बताया यहाँ पर आपकी आधार कार्ड, पैन कार्ड देखा जाएगा, टेंथ का सर्टिफिकेट यहाँ पर आपके पास होना चाहिए। तो ये चीज़ें होंगी वो आपको सबमिट करनी होगी, या फिर एट द टाइम ऑफ जब आप यहाँ पर जाएंगे इनके ऑफिस में तब आपको ये सब चीज़ें कैरी करनी होगी। जब आप इसको कैरी कर लेते हैं और वो सब चीज़ें देखी जाएगी उसके बाद आप अपना वर्क करना स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पर इसके अलावा कोई एग्जाम, रिटन एग्जाम या कोई इंटरव्यू ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, सिर्फ आपके डॉक्यूमेंट के बेसिस पे यहाँ पर आपकी सिलेक्शन होगी। उसी तरीके से अगर आप यहाँ पर डिलीवरी डिपार्टमेंट पे वर्क करेंगे तो यहाँ पर आपके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसके साथ साथ आपको ड्राइविंग लाइसेंस भी देना होगा। आपका ड्राइविंग लाइसेंस भी आप कैरी करिए, प्लस आपकी बॉडी में कोई भी आपको you know problem नहीं होना चाहिए, जैसे कि काफ़ी लोगों के रॉड्स वगैरह होता है बॉडी में या, या हेल्थ से रिलेटेड कोई भी इशू होता है तब उनके इसमें आप यहाँ पर डिलीवरी पार्टनर में वर्क नहीं कर सकते हो। ठीक है, तो यही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। दोनों ही लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, जिस भी डिपार्टमेंट में आप वर्क करना चाहते हो आप वर्क कर सकते हैं। कहीं पे भी कोई भी इन्वेस्टमेंट आपको नहीं करना होगा। फिर भी कोई डाउट रह जाए तो आप मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर कर सकते हैं। ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं, डेली ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe करके ज़रूर से रख ले। सो चलिए मैं आपसे मिलती हूँ मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.